Hello everyone, once again I welcome you all at Coaching Filter. Well, English grammar के आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे PRESENT Perfect Continuous Tense. इससे पहले आपकी TENSE की चार क्लासेस कंडक्ट हो चुकी है। फर्स्ट जो सेशन था उसमें हमने TENSE का एक ओवरव्यू और जो इंट्रोडक्शन वो देखा था। उसके बाद में प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट की आपकी क्लास हुई थी। आज का जो हमारा सेशन है वो PRESENT Perfect Continuous Tense का है, लेकिन उससे जाने से पहले आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा answer sheet for previous class practice present perfect tense, यानी जो पिछले क्लास में हमने PRESENT Perfect Tense पढ़ा था उसके लास्ट के सेशन के एंड में मैंने आपको दस क्वेश्चंस दिए थे। उन क्वेश्चंस का आपको आंसर्स करना था फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्मेट में। तो उन फिल इन द ब्लैंक्स का जो आंसर है वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आप अपने आंसर्स वेरीफाई कर सकते हैं। एक चीज ध्यान रखिए, TENSE एक ऐसा टॉपिक है जिसको स्टेप बाय स्टेप पढ़ना चाहिए, तो आप पिछले सारे सेशंस भी देखिए, वो सारे सेशंस आपको इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और उसके साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उन सभी वीडियोज का आपको लिंक मिलेगा। TENSE पे जाने से पहले अगर मैं बात करूं PRESENT Perfect Continuous Tense की, तो हम TENSE को पढ़ने से पहले हमारा जो फिक्स फॉर्मेट होता है कि कुछ गोल्डन पॉइंट्स हम देखते हैं जो हमने पिछले सेशंस में भी डिस्कस किए थे कि जब कभी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी दिखे तो उस TENSE के नाम में कंटिन्यूअस दिखेगा। ये चार्ट आपको दिख रहा है उस चार्ट में आपको यह चीज हर जगह वेरीफाई होती हुई दिखेगी। हैज, हैव या हैड और उसके साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आए तो उस TENSE के नाम में परफेक्ट जरूर आएगा। जब कभी आपको हैज, हैव और उसके साथ में या हैड दिखे या फिर बीन उसके साथ में आए और आपको सिंस या फोर दिखता हो तो उस TENSE के नाम में परफेक्ट कंटिन्यूअस आता है। विल और शैल दिखता है तो फ्यूचर का कोई सा पार्ट होता है। इज एम आर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी तो प्रेजेंट का कंटिन्यूअस, और वॉज वर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी तो पास्ट का कंटिन्यूअस। अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस हो या डू या डज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो तो प्रेजेंट सिंपल, और वर्ब की सेकंड फॉर्म हो या did plus verb की फर्स्ट फॉर्म हो तो आपका पास्ट सिंपल। बस इन चीजों को आप दिमाग में थोड़ा सा सेट रखें, बार बार जब इसको रिवाइज करेंगे हमारे सेशन में तो सब चीजें क्लियर हो जाएगी। PRESENT Perfect Continuous Tense, इसके जो यूसेज होते हैं यानी उपयोग कहाँ होता है, तो to tell about something started in the past and has continued up until now, यानी कोई ऐसी चीज जो पास्ट में शुरू हुई है लेकिन अभी तक वो जारी है, उस स्थिति में आप यूज करते हो PRESENT Perfect Continuous Tense का। जो एडवर्ब्स होती है यानी कुछ पहचान, कुछ ऐसे शब्द जो इनके सेंटेंसेस में दिखते हैं, वो होता है आपका रिसेंटली, लेटली, इस तरह के वर्ड। और परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो सिंस या फोर तो डेफिनेटली आपको दिखेगा। PRESENT Perfect Continuous में आपके की पॉइंट्स क्या हैं? जब सिंपल या अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसमें हैज या हैव के साथ बीन आता है। अब मैंने आपको पहले ही बोला था कि जब कभी आपको हैज, हैव या उनके साथ हैड या इसके साथ बीन दिखे तो उस TENSE के नाम में परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा। तो देख लीजिए यहाँ PRESENT Perfect Continuous है इसलिए हैज, हैव और उसके साथ में बीन दिख रहा है। फिर कंटिन्यूअस है इसका मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी भी आएगी, तो आगे आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी भी दिख रहा है और सिंस या फोर तो आएगा क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस है ये। नेगेटिव सेंटेंस कुछ नहीं, सीधा सा इसमें नॉट लगा तो हैज हैव के बाद में नॉट प्लस बीन, वर्ब की first form plus ING, since या फोर। इंटेरोगेटिव सेंटेंस सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क आएगा, सबसे पहले इस चीज को ध्यान रखो। परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो सिंस या फोर भी आएगा, हैज हैव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी भी आएगा। देखो एक TENSE का दिमाग में रखने का एक तरीका होता है।
TENSE के नाम में ही सब कुछ छिपा होता है। अगर ये कंटिन्यूअस है, देखो इसके नाम में है, पूरा नाम है इसका PRESENT Perfect Continuous, तो अगर ये कंटिन्यूअस है यानी इसके नाम में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी इसका जो फॉर्मेट होगा उसमें आएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी दिख रहा है आपको। अगर ये परफेक्ट है तो मैंने बोला था हैज हैव या हैड और उसके साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, तो आपको हैज हैव यहाँ दिख रहा है, हैज हैव यहाँ आपको दिख रहा है और उसके साथ में आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म भी दिख रही है। उसके बाद में मैं बात करूं वर्ब की थर्ड फॉर्म के रूप में आपको बी की थर्ड फॉर्म बीन दिख रही है। सिंगुलर सब्जेक्ट जब he she it any name कोई आता है तो हैज बीन होता है, और plural subject I we you they या लोगों के नाम होते हैं तो वहां हैव बीन आपको दिखता है। PRESENT Perfect Continuous Tense का जो सिंपली अफर्मेटिव सेंटेंस है वो किस प्रकार से बनता है, देखो सब्जेक्ट होता है, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब होती है तो हैज या है और उसके बाद में बीन लगा हुआ है, प्लस वर्ब की first form plus ING plus object plus since या फॉर और अदर्स। सेंटेंस आप देखिए, चार सेंटेंस आपको है दिए हुए सामने। Rekha has been reading a book since morning, Rekha सुबह से एक किताब पढ़ रही है। अब ये सिंस या फोर का जो फॉर्मेट है वो आपको समझने के लिए आपको ध्यान में रखना होगा। सिंस हमेशा आता है एक फिक्स टाइमिंग के लिए, जब निश्चित समय हो उसके लिए आपका सिंस आता है, और अनिश्चित समय जो नॉन फिक्स्ड टाइमिंग होता है या जिसके बारे में आप निश्चित नहीं है उस समय में आप फॉर यूज करते हो। सेकंड सेंटेंस देखिए, we have been watching TV for three hours, तो हम तीन घंटे से टीवी देख रहे हैं। अब इस सेंटेंस को देख के आप ये नहीं बता सकते कि कौन से तीन घंटे से, इसलिए यहाँ फोर का यूज हुआ है। I have been studying GK since last week, I have been studying GK since last week, यानी मैं पिछले सप्ताह से जीके की पढ़ाई कर रहा हूं। तो आप ये तो बता सकते हो पिछले सप्ताह, उसके बारे में आप सारी डिटेल्स बता सकते हो, कौन सी तारीख, कौन सा वार, सब कुछ। तो यहाँ ये आपका सिंस यूज हुआ है। You have been working since 2016, तुम 2016 से काम कर रहे हो, तो 2016 एक फिक्स टाइम हो गया, इसलिए यहाँ सिंस का यूज हुआ है। नेक्स्ट अपन चलते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस पे। Subject plus has have plus not plus been plus verb की first form plus ING plus object plus since या फॉर प्लस अदर्स आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। नेगेटिव सेंटेंस कुछ नहीं होता, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के बाद में तुरंत बाद में आप नॉट जोड़ दो, वो नेगेटिव बन जाता है। तो फर्स्ट सेंटेंस आपका, Rekha has not been reading a book since morning, Rekha सुबह से किताब नहीं पढ़ रही है। We have not been watching TV for three hours, हम तीन घंटे से टीवी नहीं देख रहे हैं। I have not been studying GK since last week, मैं पिछले सप्ताह से जीके नहीं पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा हूँ। You have you have not been working since 2016, तुम 2016 से काम नहीं कर रहे हो। नेक्स्ट आपका जो फॉर्मेट है वो है इंटेरोगेटिव सेंटेंस। देखो इस इंटेरोगेटिव सेंटेंस या प्रश्नवाचक वाक्य मैं हमेशा आपको बताता हूं कि दो तरह से बनते हैं। कुछ ऐसे प्रश्न जिनका जवाब आप हाँ या ना में दे सकते हो। मान लो मैंने आपको पूछा कि क्या तुमने खाना खा लिया, तो वहां आप बोल सकते हो अगर खाया तो हाँ, नहीं खाया तो नहीं। तो वो उस प्रकार के प्रश्न जहाँ हाँ या ना में जवाब देना, यस नो टाइप जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं। तो फर्स्ट आपका फॉर्मेट है हैज या have plus subject plus been plus verb की first form plus ING plus object plus since या फॉर प्लस अदर्स और सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये इंटेरोगेटिव या प्रश्नवाचक वाक्य है। लेकिन कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जहाँ हाँ या ना में आप जवाब नहीं दे सकते, वहां आपको किसी जगह का नाम, किसी व्यक्ति का नाम, कोई कारण ऐसा बताना होता है। तो डब्ल्यू एच वर्ड से वो आपके जो सेंटेंस है या जो फॉर्मेट है वो आपका शुरू होता है। तो उस प्रकार के क्वेश्चन टैग किस तरह से होते हैं? W H word plus has या have plus subject plus been plus verb की first form plus I N G plus since या फॉर प्लस अदर्स और सबसे लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क। सेंटेंस में देखिए आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। Has Rekha been reading a book since morning, क्या रेखा सुबह से एक किताब पढ़ रही है? तो इस प्रश्न का जवाब आप हाँ या ना में दे सकते हो, इसलिए ये प्रश्न आपका हैज है यानी हेल्पिंग वर्ब से शुरू हुआ है। सेकंड आपका सेंटेंस है why have we why have we been watching TV for two hours, हम दो घंटे से टीवी क्यों देख रहे हैं? क्यों देख रहे हैं तो आपने रीजन पूछा है, हाँ या ना में जवाब नहीं आप दे सकते, तो वहाँ आपका डब्ल्यू एच वर्ड यानी वाई या रीजन पूछा इसलिए क्यों वाई यूज हुआ है, तो उससे आपका सेंटेंस शुरू हुआ है, हम दो घंटे से टीवी क्यों नहीं देख रहे हैं। Have I been playing guitar since my childhood, अब आप एक प्रश्न पूछ रहे हो कि क्या मैं अपने बचपन से गिटार बजा रहा हूँ, तो इस चीज का जवाब हाँ या ना में दिया जा सकता है, इसलिए हैज है और आई के अकॉर्डिंग या हैव लगा है तो हैव से ये सेंटेंस आपका शुरू हुआ है। फोर्थ आपका सेंटेंस है have you been studying for exam since last week, क्या तुम पिछले सप्ताह से अपने एग्जाम्स के लिए पढ़ाई कर रहे हो? तो हाँ या ना में जवाब दे सकते हो, इसलिए हैज या हैव में से हैव लगा है क्योंकि यू आपका प्लूरल है और आपका सेंटेंस हैव से शुरू होके लास्ट में इसमें क्वेश्चन मार्क आया है। फिर हम चलते हैं इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस पे। इस प्रकार के वाक्य जहाँ इंटेरोगेटिव यानी कोई प्रश्न भी पूछा जाएगा और नेगेटिव यानी नॉट का सेंस भी वहां आएगा, नकारात्मकता का भाव भी वहां पे आएगा। हैज या have plus subject plus not plus been plus verb की first form plus I N G plus object plus since या फॉर प्लस अदर्स और सबसे लास्ट में क्वेश्चन मार्क। अगर कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जहां हाँ या ना में जवाब नहीं दे सकते तो वो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होते हैं। W H word plus has या have plus subject plus not plus verb की first form plus I N G plus since या फॉर प्लस अदर्स। ठीक है, अब आप इस चीज को ध्यान में रखिए कि यहाँ जो आपका फर्स्ट सेंटेंस है वो है has Rekha not been reading a book since morning, Rekha, क्या रेखा सुबह से एक किताब नहीं पढ़ रही है? सेकंड आपका सेंटेंस है why have we not been watching TV for two hours, हम दो घंटे से टीवी क्यों नहीं देख रहे हैं? क्यों, आपने प्रश्न भी पूछ लिया और नहीं यानी नकारात्मकता का भाव भी आ गया। Have I not been playing guitar since my childhood, क्या मैं अपने बचपन से गिटार नहीं बजा रहा हूँ? क्या मैं अपने बचपन से गिटार नहीं बजा रहा हूँ? Have you not been studying for exam since last week, क्या तुम पिछले सप्ताह से अपने एग्जाम्स के लिए तैयारी नहीं कर रहे हो या पढ़ाई नहीं कर रहे हो? तो इस टाइप से ये सेंटेंस बनते हैं। ध्यान रखिए जब कभी हाँ या ना में आंसर तो हैज हैव से शुरू होगा यानी हेल्पिंग वर्ब से शुरू होगा, और अगर आपको कोई रीजन, किसी जगह का नाम, किसी व्यक्ति का नाम इस तरह से कोई पूछता है तो आपको उस सिचुएशंस में आपका आता है डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाला सेंटेंस फॉर्मेट। अब आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे examples of present perfect continuous tense. ये सारे फॉर्मेट के जो जो एग्जाम्पल्स है वो हम आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा। We have been planting tree since 2005। देखो सिंस या फोर का कॉन्सेप्ट, सिंस कहता है फिक्स टाइमिंग, तो 2005 एक फिक्स टाइम है तो वहां सिंस यूज हुआ है। वी है, वी आपका प्लूरल है, उसके साथ हैज या हैव में से हैव आया है, बीन तो आएगा क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस है, तो we have been planting trees.
कंटिन्यूअस है इसलिए वर्ब की first form plus ING, plant plus ING और ट्रीज सिंस 2005। सेकंड आपका सेंटेंस है she has been playing tennis for 3 hours, वह 3 घंटे से टेनिस खेल रही है। तो शी के अकॉर्डिंग हैज या हैव में से आया हैज बीन आएगा क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस है। Playing tennis for 3 hours, 3 घंटे से टेनिस खेल रही है। Ajay has not been watching movie since 2019, सिर्फ नेगेटिव सेंटेंस बनाया हुआ है तो अजय 2019 से मूवीज नहीं देख रहा है। I have not been using Facebook since last month, मैं पिछले महीने से फेसबुक का उपयोग नहीं कर रहा हूँ। फिफ्थ आपका सेंटेंस है have you been visiting Goa since 2014, मुझे लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, मतलब इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। दो प्रकार से बनते हैं, हाँ या ना में जवाब देने वाले हेल्पिंग वर्ब यानी हैज हैव से बनेंगे, और जहां हाँ या ना से जवाब देना संभव नहीं हो वो आपके डब्ल्यू एच वर्ड से बनेंगे। तो have you been visiting Goa since 2014, क्या तुम 2014 से रेगुलर आप गोवा जा रहे हो, तो हाँ या ना में जवाब दे सकते हो इस चीज का। तो have you been visiting Goa since 2014। Six आपका सेंटेंस है what have you been doing for the last 30 minutes, तुम पिछले 30 मिनट से या आधे घंटे से कर क्या रहे हो, तुम क्या कर रहे हो। तो उस सिचुएशन में आपको उस चीज का नाम बताना पड़ेगा, कोई रीजन देना पड़ेगा। तो उस सिचुएशन में आपने डब्ल्यू एच वर्ड व्हाट लगाया है, आप क्या, क्या का प्रश्न पूछ रहे हो इसलिए व्हाट आपने यूज किया है। सेवंथ आपका सेंटेंस है has she not been cooking food for 3 months, क्या वह 3 महीने से खाना नहीं बना रही है। इंटेरोगेटिव भी है और नेगेटिव भी है, क्योंकि क्वेश्चन मार्क है तो इंटेरोगेटिव हेल्पिंग वर्ब से शुरू हुआ है और नॉट आपका नेगेटिविटी का सेंस दिखाने के लिए। एट्थ आपका सेंटेंस है have I not been giving you money since 2015, क्या मैं 2015 से तुम्हें पैसे नहीं दे रहा हूँ। लास्ट में लगा आपका क्वेश्चन मार्क तो इंटेरोगेटिव और नॉट दिख रहा है तो नेगेटिव, तो ये आपका इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बना। फिर सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन आता है आपका प्रैक्टिस। जब तक आपने कोई चीज सीखी उसका प्रैक्टिस आपने नहीं किया तब तक वो आपके माइंड में पूरी तरह से फिट नहीं होगी। इसलिए आप जो प्रैक्टिस सेशन हर TENSE का जो सेशन होता है उसके एंड में मैं आपको देता हूँ, उसको प्लीज आप करें। ये जो प्रैक्टिस सेशन है इसका जो डिस्कस होगा या आंसर शीट होगी वो अगले सेशन में, यानी जब हम प्रेजेंट सॉरी पास्ट सिंपल जब हम पढ़ेंगे उस पास्ट सिंपल के क्लास में सबसे पहले हम इसका प्रैक्टिस सेशन के आंसर डिस्कस करेंगे। आप 1 से लेके 10 ये जो, अ, सेंटेंस है इनका आंसर्स अपने तरीके से कीजिए और बाद में उन आंसर्स को वेरीफाई कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका जो टास्क है वो है write down the sentences on your family member, simple, negative, interrogative, तीनों तरह के जो भी फॉर्मेट होते हैं वो मिला के आपको अपने घर वालों पे 10 वाक्य लिखने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये घर वालों पे मैं इसलिए यूज़ करवाता हूँ, अपने आसपास या घर वालों पे जो चीज़ें आप लिखोगे या जो चीज़ें आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहेगी, यानी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल्स आपको दिख रहे हैं, my brother has been teaching German since 2000, मेरा भाई 2000 सन 2000 से जर्मन की पढ़ाई करवा रहा है। Your uncle has not been talking to Ramesh for 4 hours, तुम्हारे जो अंकल है या आपके जो चाचा जी हैं वो रमेश से 4 घंटे से बात नहीं कर रहे हैं। Have I not been finishing my work since morning, क्या मैं सुबह से अपना काम फिनिश नहीं कर रहा हूँ। My sister has not been playing chess for five weeks, मेरी जो बहन है वो पाँच सप्ताह से चेस नहीं खेल रहे। ध्यान रखना यहाँ सिर्फ फाइव वीक्स है इसलिए फोर आया। अगर ये लास्ट फाइव वीक्स होता यानी पिछले पाँच सप्ताह, तो ये फोर नहीं होगी, यहाँ सिंस हो जाता। जब लास्ट वगैरह कुछ ऐसा वर्ड डल जाता है तो वो फिक्स टाइमिंग हो जाता है, अगला पिछला इस तरह से आपको पता होता है सब, तो उस तरह से आप उसमें लास्ट यूज करने से वो सिंस आ जाएगा, अदरवाइज यहाँ फोर ही रहेगा। फिर लास्ट आपका सेंटेंस है why have you been making a noise for three hours, तुम तुम तीन घंटे से शोर क्यों कर रहे हो, तो थ्री आवर्स कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है इसलिए फोर हुआ। अगर लास्ट थ्री आवर्स हुआ होता तो आपका सिंस वहां पे यूज हो जाता। इस तरह से आपका सेशन एंड होता है। Thank you, thank you so much. Next जो आपकी क्लास होगी वो होगी पास्ट सिंपल या इंडेफिनिट, यानी इस TENSE के बारे में हम बात करेंगे। Thank you.